आप सभी को नमस्कार। अगर आप joa accounts और ऑडिटर की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल रहेगा और साथ ही साथ plus one, plus two, Bcom और एम कॉम commerce बैकग्राउंड के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। तो आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट चाहूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियोस का अपडेट आपको टाइमली मिल सके। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था Financial Accounting के कुछ बेसिक्स, जिसमें fundamental elements of accounting जो हमारा आज का टॉपिक है, इसे हम डिटेल में डिस्कस नहीं कर पाए थे, तो इस वीडियो में हम इसे डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आप सबसे रिक्वेस्ट चाहूँगा कि अगर आपने Financial Accounting का बेसिक का वीडियो नहीं देखा है तो इसका उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आपने वीडियो को इस वीडियो से पहले उस वीडियो को ज़रूर देख लेना है। तो आप सभी जानते हैं कि किसी भी चीज़ का एक फंडामेंटल यूनिट ज़रूर होता है। हमारी Financial Accounting का भी एक फंडामेंटल यूनिट है, ठीक है। मतलब जहाँ से वो चीज़ शुरू हो रही है वो चीज़ पढ़ना सबसे ज़रूरी रहता है। जैसे हम जानते हैं कि लास्ट टाइम भी हम मैंने आपको वीडियो में डिस्कस किया किया था कि एक जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है उसका जो बेसिक एलिमेंट या बेसिक यूनिट होता है जहाँ से वो लाइफ शुरू होती है वो होती है एक सेल। उस सेल से वो चीज़ शुरू होती है और उस उसी हिसाब से वो बाद में बढ़ता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमारे पास जो Financial Accounting है, मतलब एक अकाउंटिंग सिस्टम है ना पूरा, ये अकाउंटिंग सिस्टम वहीं से एक चीज़ से या फिर कुछ चीज़ों से शुरू होगा, उसके साथ वो बाद में बढ़ता रहेगा। तो यहाँ पर हमारे पास जो फंडामेंटल एलिमेंट्स मिलते हैं वो तीन तरह के मिलते हैं। तो फर्स्ट है एसेट्स, सेकंड है लाइबिलिटीज़ और थर्ड है ओनर इक्विटी, और इसे हम कैपिटल के नाम से भी जानते हैं। तो यही वो तीन एलिमेंट्स है, बेसिक एलिमेंट्स है, जिससे हमारा जो पूरा अकाउंटिंग सिस्टम होता है वो शुरू होता है और ख़त्म भी इसी चीज़ पे होगा, ठीक है। आप सभी ने बैलेंस शीट का नाम तो सुना ही होगा, ठीक है। तो जो बैलेंस शीट होता है उसमें हमारे पास तीन ही एलिमेंट होते हैं, एक एसेट होता है, एक लाइबिलिटी होता है, एक कैपिटल होता है, और ये दो साइड में डिवाइड किया जाता है जिसमें हम बैलेंस करते हैं दोनों तरफ, ठीक है। हम लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों को आपस में इक्वल बैलेंस करते हैं, जिससे हमारी balance sheet balance sheet match हो जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम एसेट्स को एक्सप्लेन करेंगे। तो एसेट्स क्या होते हैं वो चीज़ हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। एक एसेट्स क्या होता है उसको हम डिफाइन करते हैं एज अ प्रीमिसेस, ठीक है। उसको हम मशीनरी भी कह सकते हैं, उसको हम इक्विपमेंट भी कह सकते हैं, जो कि एक बिजनेस में लाया जाता है और वो जो बिजनेस होता है वो उसी के ही थ्रू बाद में वो क्या करेगा कि चलता रहेगा, ठीक है। तो याद रखना आपने एसेट्स को आपने सिर्फ नॉर्मली इस तरह एक्सप्लेन कर सकते हैं कि ये एक बिजनेस की वो चीज़ है, वो रिसोर्स है जिसके थ्रू बिजनेस काम करना शुरू करेगा। एग्जाम्पल के लिए अगर आप ट्रैवलिंग का बिजनेस करते हैं तो आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट वहाँ पर एसेट वही रहेगा कि आपने जो व्हीकल रहेगा, ठीक है, आपके लिए, क्योंकि व्हीकल ज़रूरी है। व्हीकल्स के हिसाब से आप क्या करोगे, टूरिस्ट को गाइड करोगे। और साथ ही साथ हमारे एसेट की अपनी कैश वैल्यू भी होती है। तो एसेट्स में हमेशा दो चीज़ को आपने एक्सप्लेन करना है। फर्स्ट रहेगा वो एक रिसोर्स होगा, वो बिजनेस के लिए हमेशा रिसोर्स होगा, और साथ ही साथ उसकी क्या रहेगी, हमेशा एक कैश वैल्यू रहेगी। मान लो आपको कल दिन को उसकी ज़रूरत नहीं रहे तो आप उसको क्या कर सकते हो, बेच कर थोड़े से पैसे वापस कवर कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे और भी कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, आप इनको रीड कर लें, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं सिर्फ वो चीज़ें करवाऊंगा जो जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर ये चीज़ इंपॉर्टेंट है आपको, जो आपको जो ये यूज़ करना, जो आप ये रिकॉर्ड करते हो एसेट्स को, जो आप रिकॉर्ड करते हो वो क्यों करते हैं, क्योंकि वहाँ पर मटेरियलिटी एक कंसेप्ट जो रहता है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे प्रिंसिपल्स और कंसेप्ट्स में। तो उस चीज़ को फॉलो करके हम एसेट्स को रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट जो आपका रहेगा टाइप्स ऑफ एसेट्स रहेगा। तो यहाँ पर मैंने आपको एक फ्लो चार्ट बना बना कर दिया है जिसमें आप देख सकते हैं। तो जो टाइप्स में है, सबसे पहले हमारे पास एसेट है करंट एसेट, फिर सेकंड रहेगा आपके लिए फिक्स्ड एसेट्स। देखिए करंट एसेट्स वो एसेट्स होते हैं जो हमारे लिए एक साल से कम टाइम पीरियड में हम अगर उसको यूज़ करें तो उसी टाइम वो ख़त्म हो जाएंगे, सिंपल है। करंट का मतलब सिंपल आपने इतना ही याद रखना है कि अगर आपने वन टाइम उनको यूज़ किया, एक साल से टाइम पीरियड से पहले अगर आपने उनको यूज़ किया तो वो यूज़ करते ही वहीं पे ही ख़त्म हो जाएंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं कैश ले लेता हूँ, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल यही रहेगा कि अगर आपके जेब में कुछ कैश पड़ा है, अगर आप बाज़ार जा रहे हो या कहीं जा रहे हो, आपने उस कैश को स्पेंड कर दिया, तो जैसे ही आपने उसको एक्स यूज़ कर लिया तो वो आपकी जेब से ख़त्म हो जाएगा ना। ऐसा तो नहीं रहेगा कि आपने पैसे दे दिए और आप जेब में डालोगे और पैसे निकल जाएंगे, ये नहीं होगा ना। अगर आपने वो चीज़ यूज़ कर ली तो मतलब वो क्या हो जाएगा, वहीं पे ख़त्म हो जाएगा। बट फिक्स्ड में ऐसा नहीं रहता है। फिक्स्ड एसेट्स वो एसेट्स रहेंगे जो एक बार यूज़ होने के बाद बार बार भी आप उसको यूज़ कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए आपके पास कोई व्हीकल ले लो, और आपने एक बार यूज़ कर लिया तो ऐसा तो नहीं है ना कि कल उसको यूज़ नहीं कर पाओगे, कल भी आप उसको यूज़ करोगे। मतलब एक एक साल से ज़्यादा टाइम पीरियड तक आप उसको बार बार और रेगुलर उसको यूज़ करते रहोगे। बस सबसे सिंपल और बेसिक डिफरेंस करंट एसेट्स और फिक्स एसेट में यही रहता है। तो एग्जाम्पल के लिए करंट एसेट आपके पास दिए हुए हैं कैश, बैंक, अकाउंट रिसीवेबल्स, अगर आपने अकाउंट्स में कुछ किसी से पैसे लेने हैं वो चीज़, ठीक है, मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ और अदर लिक्विड एसेट। लिक्विड मतलब जिसको आप जितनी जल्दी कन्वर्ट कर सकते हो कैश के फॉर्म में।
तो साथ ही में फिक्स्ड एसेट भी दो टाइप्स के होते हैं। तो फर्स्ट है टेंजिबल एसेट और सेकंड है इनटेंजिबल एसेट्स। ठीक है, टेंजिबल एसेट्स वो एसेट्स होते हैं जिनको हम देख सकते हैं और टच और फील कर सकते हैं। जैसे कि example property, plant and machinery, vehicle, building, furniture. ये आपको एग्जांपल मैंने कुछ यहाँ पर लिख के रखे हैं। ठीक है, मतलब आप इनको रेगुलर यूज़ करते रहोगे और इनको आप टच भी कर सकते हो और फील भी कर सकते हो। बट कुछ फिक्स्ड एसेट्स आपको इस तरह के भी मिलेंगे जिनको आप देख नहीं सकते हो ना फील कर सकते हो, बट वो है, मतलब एग्जिस्ट करते हैं फिर भी वो। तो आजकल ये जो एग्जाम्पल्स हैं, सॉरी आजकल ये जो इंटेंजिबल एसेट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा यूज़ होते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी रहते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यूट्यूब का ही एग्जाम्पल ले लूँगा। ठीक है, अब यहाँ पर लोग क्या करते हैं, अपना ट्रेडमार्क, अपना कॉपीराइट लेके चलते हैं। एक दूसरे की वीडियोज़ अगर यूज़ करेंगे तो उस पर स्ट्राइक्स स्टार्ट हो जाती है। तो यही है वो चीज़। <clears throat> तो हर बिज़नेस क्या करता है, अपना पेटेंट करवा देता है या कॉपीराइट या अपना लोगो बना के रखता है। तो उससे क्या हो जाता है कि उसकी वो चीज़ को कोई और यूज़ नहीं कर सकता है। ठीक है, तो इन सबको भी हम एसेट्स के रूप में ही यूज़ करते हैं आजकल। तो होप आई होप कि आप सबको एसेट्स समझ में आ गया होगा। तो स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट जो टॉपिक है आपका वो है liabilities. ठीक है, तो liabilities को आपको यहाँ पे ये लंबी चौड़ी डेफिनेशन उतनी समझने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने ये सिंपल याद रखना है कि लाइबिलिटी क्या रहती है कि बिजनेस की एक ऑब्लिगेशन होता है, मतलब कि उसका एक दायित्व होता है। दायित्व आपको नहीं लिखना, आप एक और वर्ड यूज़ कर सकते हो जिसको आप रिस्पॉन्सिबिलिटी बोल सकते हैं। ठीक है, ये सिर्फ समझने के लिए, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी। ठीक है, मतलब कि आप रिस्पॉन्सिबल हो, अगर आपने किसी भी चीज़ को किसी से लिया है तो आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी रखनी है कि उस चीज़ को उस वापस रिटर्न भी करना है। एग्जाम्पल कि अगर आपने दोस्त से पैसे लिए हैं, ठीक है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, इंसानियत रहती है कि हाँ भाई कल दिन को उसको वापस भी करना है। बस लाइबिलिटी यही चीज़ होती है, अगर आपने किसी से कोई चीज़ ली है तो बस उसकी जो रीपेमेंट है ना, रीपेमेंट, इसी चीज़ को लाइबिलिटी एक्सप्लेन करती है। तो रीपेमेंट, तो यही चीज़ आपको बस ध्यान रखनी है। तो बिजनेस बहुत सी चीज़ें किसी से लेगा तो फ्यूचर में उसको रिटर्न भी करना पड़ता है, बस यही चीज़ हम liabilities में एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है, तो liabilities भी हमारे पास दो टाइप्स की होती है मेनली, <clears throat> एक करंट लाइबिलिटी और सेकंड है लॉन्ग टर्म liabilities. मतलब कुछ ऐसी liabilities जो आप क्या करोगे, एक साल से कम समय में ही क्या कर दोगे, रिटर्न कर दोगे, उन्हें क्या कहेंगे हम, करंट liabilities. तो एग्जाम्पल के लिए अकाउंट्स पेएबल्स, अगर आपने किसी से पैसे लिए हैं तो उधार वापस करना पड़ेगा, तो जितना जल्दी देना होगा उतना जल्दी देना पड़ता है, वरना इंटरेस्ट भी तो बढ़ता रहता है। उसके बाद इंटरेस्ट, आप हर इंटरेस्ट देते रहते हो लोन पे या उस पर, मतलब वो चीज़ें। फिर है वेजेस, फिर इनकम टैक्स पेएबल, फिर बैंक अकाउंट ओवरड्राफ्ट हो गया हो, मतलब अगर आपने बैंक की लिमिट से ज़्यादा आपके बैंक में मान लो कि सौ रुपये पड़े हैं और आपने सौ रुपये से ज़्यादा खर्च लिए तो उसे हम ओवरड्राफ्ट कहते हैं। तो बैंक अगले महीने ही आपको क्या बोलेगा, ओवरड्राफ्ट का पैसा वापस कर दो भाई।
ठीक है, फिर एक्वायर्ड एक्सपेंसेस है, फिर शॉर्ट टर्म्स लोन्स भी रहते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारी करंट लाइबिलिटीज़, मतलब कि एक साल से कम समय में आपको क्या करना पड़ेगा, इनको रीपे करनी पड़ेगी। और सेकंड है आपके पास यहाँ पर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़। अब लॉन्ग टर्म्स मतलब लॉन्ग टर्म, एक साल से ज़्यादा समय, यहाँ पे लगेगा वन ईयर से ज़्यादा, ठीक है। तो अब इसमें पेएबल बॉन्ड्स हैं, फिर लॉन्ग टर्म लोन्स हैं, इक्विटी है। मेनली अपने लोन्स का एग्जांपल ध्यान रखना है, ठीक है। सबसे बे-, बेसिक एग्जांपल इसका ये रहता है कि लोन्स मतलब हाउस लोन ले लो, व्हीकल लोन ले लो, वो काफ़ी सालों के लिए चलता रहता है, आपको पता होगा, ठीक है। उसके बाद प्रेफर्ड स्टॉक डिविडेंड्स है, कॉमन स्टॉक डिविडेंड्स हैं, रिटेन्ड अर्निंग है। इन एग्जाम्पल्स को आपने अच्छे से रीड कर लेना है, क्योंकि ये चीज़ है, यही वो चीज़ है जो आपको बाद में एग्जाम में एमसीक्यूज़ में देखने को मिलेंगे, ठीक है। फिर आपके पास एक टॉपिक यहाँ पर है कंटिंजेंट लाइबिलिटी, ये वाला टॉपिक भी आपको मैं एक अलग सी वीडियो में अच्छे से समझा दूंगा, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं, लास्ट जो बचता है एलिमेंट हमारा वो है कैपिटल शेयर होल्डर इक्विटी, ठीक है। तो एसेट्स आपको समझ में आ गया, कैपिटल आपको सम, सॉरी, लाइबिलिटी आपको समझ में आ गई। अब लास्ट टॉपिक है वो आपका कैपिटल है। तो जो कैपिटल होता है, इस चीज़ को हम बिल्कुल सिंपल वर्ड में अगर कहेंगे, ये होती है एक ओनर की इन्वेस्टमेंट। मान लो आपने एक बिजनेस स्टार्ट किया, एबीसी बिजनेस, ठीक है। अब एबीसी का कोई ना कोई तो ओनर होगा, ठीक है। अब उस ओनर को यहाँ लिख दिया मैंने, ठीक है। अब वो ओनर है, ठीक। अब ये ओनर क्या करेगा, उस बिजनेस को कुछ ना कुछ देगा ताकि ये बिजनेस स्टार्ट हो, ठीक है। तो बिजनेस शुरू करने के लिए कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट ये करेगा, वहाँ पे किससे उधार ले ले या कुछ और कुछ ना कुछ लाएगा ये, ठीक है। तो जो भी वो लाएगा उसी चीज़ को हम क्या कहते हैं कि ये है कैपिटल, ठीक है, समझ गए, ठीक है। तो initial investment by the owner, ठीक है, या फिर यहाँ पे आपको लिखा हुआ है कि capital means anything brought by the owner into the business in cash और इन काइंड, किसी और फॉर्म में, ज़रूरी नहीं है ये कैश में ही हो, ये किसी और फॉर्म में भी हो सकता है, बस आपको बिजनेस उससे शुरू करना है। और यही चीज़ बाद में बिजनेस को रिप्रेजेंट करते हैं कि बिजनेस आपके पास इतना है, ठीक है। एक एग्जांपल देता हूँ मैं यहाँ पर आपको ना, ठीक है। आपका <clears throat> आपको घर से एक पापा ने भेजा कि आपको सौ रुपये का ये चीज़ लाना है कुछ, ठीक है, और आपके पास सौ रुपये ही दिए उन्होंने, ठीक है, घर से कि आपने सौ रुपये का ये लाना है, ठीक है। आप बाज़ार गए, आप दुकान गए और आपने जब सामान लिया तो आपने एक सौ दस रुपये का लिया कुछ, ठीक। तो जब आप घर वापस जाओगे तो आप बताओगे कि एक सौ दस का पड़ा, तो वो पूछेंगे ना आपसे कि सौ रुपये, एक दस रुपये ज़्यादा आपने कहाँ से दिया उसको, ठीक है। तो यहाँ पर जब भी आप बिज़नेस चलाते हो ना, तो गवर्नमेंट भी आपसे पूछेगी हमेशा, अगर आपने कैपिटल से ज़्यादा आपने एक्सपेंड कर दिया ना, या कैपिटल से ज़्यादा लिमिट में अगर आपने कुछ यूज़ कर लिया बिज़नेस में, तो आपको गवर्नमेंट भी पकड़ेगी, हाँ भाई ये पैसा कहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो ये इलीगल होता है। तो आपको कैपिटल जितनी आपने बिज़नेस को स्टार्ट करने को दिया ना, तो बिज़नेस उस चीज़ से ज़्यादा एक्सपेंड नहीं कर सकता है, बस सिंपल यही रहता है, ठीक है। तो कैपिटल आपने या शेयर होल्डर इक्विटी हो गया, इक्विटी को आपने बस इसी तरह एक्सप्लेन करना है कि ये क्या है, initial investment by the owner, ठीक है, स्टार्टिंग में जो बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए जो ओनर जो देगा, ठीक है, तो इसी चीज़ को हम कैपिटल या शेयर होल्डर इक्विटी कहते हैं, ठीक है। <clears throat> तो आई होप आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है, थैंक यू।